कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों motorola के G85 का जो प्राइस है सेल में काफ़ी कम हो चुका है और कम हो चुका है iqoo के Z9s का प्राइस भी, और बहुत अच्छा डिस्काउंट चल रहा है motorola के Edge 50 Fusion पे। तो आज इस वीडियो में इन तीनों फ़ोनों को डिटेल में कंपेयर करेंगे एक दूसरे से कि इन तीनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा है। उसके अलावा इन तीनों के डिस्काउंट्स वगैरह भी डिस्कस करेंगे कि कौन से फ़ोन में हमें सबसे अच्छा डिस्काउंट मिलता है, कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आती रहें। तो सबसे पहले देख लेते हैं iqoo के बॉक्स में क्या कुछ मिलता है हमें। कुछ इस तरीके से रखे मिलते हैं। सबसे पहले हमें यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड वगैरह एक रखा मिलता है, सिम इजेक्टर टूल, और फिर मिलता है ट्रांसपेरेंट सा कवर। क्वालिटी वगैरह बढ़िया है इसकी, सॉफ्ट सिलिकॉन केस दिया गया है ये। एक मिलती है data cable type C to USB connectivity के साथ है। क्वालिटी वगैरह काफ़ी बढ़िया, लेंथ वगैरह भी आपको इसमें अच्छी मिलने वाली है। एक मिलता है यहाँ पर अडेप्टर 44 वाट की fast charging के साथ यूएसबी कनेक्टिविटी मिलती है, इसमें वीवो की ब्रांडिंग मिलती है। तो अडेप्टर की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया और चार्जिंग की स्पीड भी काफ़ी सही है। फिर आता है दोस्तों हमारा फ़ोन, डिटेल लुक इसका हम बाद में देखेंगे। देखते हैं Moto G85 के अंदर हमें क्या क्या मिलता है बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ये यूज़र मैनुअल रखे मिलते हैं, एक मिलता है सिम इजेक्टर टूल और कुछ मिलते हैं स्टिकर्स। ये अगर आप टेम्पर्ड वगैरह लगा रहे हैं तो उसमें काम आएगा यूवी टेम्पर्ड में, ताकि ग्लू वगैरह इनसाइड ना जाए फ़ोन के। एक मिलता है transparent cover soft silicone case, एक आता है डेटा केबल हमारी type C to USB connectivity के साथ है, ब्लैक कलर में केबल दी हुई है, लेंथ वगैरह इसकी काफ़ी सही है। फिर आता है दोस्तों हमारा अडेप्टर motorola की ब्रांडिंग के साथ, 33 वाट का ये अडेप्टर यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ। तो iqoo में थोड़ा सा आपको अच्छी क्वालिटी में अडेप्टर मिल जाएगा यहाँ पे G85 के कंपेयर में। ये हमारा फ़ोन है, डिटेल लुक बाद में देखेंगे। अब देखते हैं Moto Edge 50 Fusion में क्या कुछ मिलता है हमें। तो ये मिलते हैं यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए, एक मिलते हैं स्टिकर्स और यूवी टेम्पर्ड के लिए एक वार्निंग भी मिलती है कि आप ध्यान से लगवाएं, नहीं तो ग्लू वगैरह फ़ोन के अंदर जा सकती है, इससे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। फिर आता है दोस्तों रखा हुआ है सिम इजेक्टर टूल और एक मिलता है कवर। ये हार्ड प्लास्टिक के अंदर कवर है, सॉफ्ट सिलिकॉन नहीं है और काफ़ी ज़्यादा ओपन है। प्रोटेक्शन के हिसाब से तो इतना अच्छा नहीं है जितना अच्छा Moto G85 में और iQOO का Z9s में दिया था, तो ठीक ठाक कवर दिया हुआ है। एक मिलती है cable type C to type C connectivity के साथ है, क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। तो सी टू सी की कनेक्टिविटी मिल जाती है इस केबल में। और फिर आता है हमारा अडेप्टर। अडेप्टर यहाँ पर motorola की ब्रांडिंग के साथ है और 68 वाट की fast charging मिलती है और सी टाइप कनेक्टिविटी मिलती है। तो यहाँ पे अडेप्टर की जो क्वालिटी है वो Moto G85 और iQOO के Z9s से ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो इसके अंदर आपको एक्सेसरीज में ज़्यादा एडवांटेज मिल जाएगी Moto Edge 50 Fusion में। ये हमारा फ़ोन है, हॉट पिंक कलर में हमने मंगाया, डिटेल लुक बाद में देखेंगे। कुछ इस तरीके से हमें तीनों फ़ोनों की यहाँ पर डिजाइनिंग मिल जाएगी। Edge 50 में और G85 में जो डिजाइनिंग है वो काफ़ी हद तक सिमिलर मिलेगी। iQOO का थोड़ा सा आपको डिफरेंस डिजाइनिंग देखने को मिलेगी। तीनों फ़ोनों के बैक पे आपको डुअल कैमरा का सपोर्ट मिल जाएगा, एक फ्लैश लाइट मिल जाएगा, लेकिन iQOO के आपको कैमरे मॉड्यूल के साथ एक ऑरा लाइट भी मिल जाएगी, तो ये एडवांटेज है। बैक पैनल आपको प्लास्टिक का मिलेगा iQOO का, और वीगन लेदर यूज़ किया गया Moto G85 में और Moto Edge 50 Fusion में। ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से दोस्तों तीनों फ़ोन काफ़ी सही है यहाँ पर, और कलर्स वगैरह बहुत ही अट्रैक्टिव है इनके, जो इन हैंड फील है वो भी काफ़ी सही है। आपको इन तीनों में से कौन सा कलर ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबसे पहले हम यहाँ देख लेते हैं moto का G85। इसका जो बैक डिज़ाइन है दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त है, वेगन लीदर के साथ आता है, यहाँ पे आपको जो डिज़ाइनिंग वगैरह बहुत ही सही मिलेगी और कलर भी बड़ा यूनिक सा है, आपको ज़्यादातर फ़ोनों में ऐसा कलर देखने को नहीं मिलेगा। उसके अलावा इसमें जो वेट है 172 ग्राम्स का वेट है। इन हैंड फील वगैरह काफ़ी बढ़िया इसकी I P fifty two rating के साथ आता है हमारा फ़ोन, तो काफ़ी सही सा फ़ोन है। अब ऑन कर लें तो अपना फ़ोन और देख लेते हैं इंटरनल फीचर्स वगैरह। तो कुछ इस तरीके से यूज़र इंटरफेस मिलेगा। motorola का जो यूज़र इंटरफेस होता है काफ़ी क्लीन होता है, फालतू की एप्लीकेशन इतनी होती नहीं है। सिर्फ motorola की आपको लिमिटेड एप्लीकेशन मिलेंगी या गूगल की प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन मिलेंगी, अदरवाइज़ काफ़ी क्लीन सा ओएस मिलेगा इसमें। डिस्प्ले डिजाइनिंग की बात करें तो ड्रॉप पंच होल वाला डिज़ाइन है, साइड्स एजेस जो है काफ़ी बढ़िया से कर्व दी गई हैं, शार्पनेस वगैरह भी काफ़ी सही है इनकी कर्व की। तो दोस्तों डिस्प्ले डिज़ाइनिंग तो काफ़ी सही है यहाँ पे हमें। वीडियो एक्सपीरियंस कुछ इस तरीके से मिलेगा। इसका जो display P OLED curve display, तो यहाँ पे Curved Display के साथ साथ पी ओलेड हो जाता है तो ब्राइटनेस वगैरह अच्छी मिल जाती है। 6.67 इंचेस का डिस्प्ले साइज़ है, फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिल जाता है और three ninety five P P I मिलेंगे। इसका दोस्तों फ्रंट पे हमें गोरिल्ला ग्लास वर्जन 5 की प्रोटेक्शन मिल जाएगी और जो पीक ब्राइटनेस है वो लगभग सोलह सौ निट्स की मिल जाएगी। तो व्यू एक्सपीरियंस तो दोस्तों इसमें काफ़ी अमेजिंग है। यहाँ पे शेडो वगैरह का इतना इशू देखने को नहीं मिलेगा, बेजल्स वगैरह काफ़ी छोटे हैं और चिन वगैरह भी। तो इस वजह से जो व्यू एक्सपीरियंस है बहुत ही अल्टीमेट हो जाता है इस फ़ोन का। अब देख लेते हैं सेटिंग में चल के इसका रिफ्रेश रेट वगैरह भी कैसा हमें मिलता है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो मैक्सिमम रिफ्रेश रेट मिल जाएगा वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का मिल जाएगा। वैसे दोनों ऑप्शन है इसके अंदर, आप चाहें तो सिक्सटी हर्ट्ज़ पे भी यूज़ कर सकते हैं, बैटरी वगैरह थोड़ा कंजप्शन कम हो जाएगा, और वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे भी यूज़ कर सकते हैं। ऑटो मोड पे ही अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लेगा कि कहाँ हमें सिक्सटी हर्ट्ज़ यूज़ करना है, कहाँ वन ट्वेंटी हर्ट्ज़। तो उसके अलावा दोस्तों यहाँ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर। स्पीड वगैरह जो फिंगरप्रिंट का काफ़ी सही है। इंस्टेंट आप यहाँ पर फिंगरप्रिंट पर टच करेंगे तो एक्सेस कर लेगा, डिले वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। एक्यूरेसी वगैरह काफ़ी सही है इसकी, आपको सिर्फ टच करना और यहाँ पे इंस्टेंट अनलॉक कर देगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है डिस्प्ले की। उसके अलावा बात करें कंप्लीट फिजिकली लुक की तो नीचे की तरफ स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, एक माइक सिम लगाने का स्पेस मिलेगा। ऊपर की साइड में मिलेगा आपको डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग, नॉइस कैंसलेशन माइक। इस फोन में थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं दिया हुआ। राइट साइड पे मिलेगा on off button, volume control keys, fingerprint display हुए तो राइट साइड पे नहीं मिलेगा। लेफ्ट साइड पे मिलेगा बिल्कुल प्लेन सा सरफेस। इस फोन का दोस्तों जो सिम स्लॉट है वो हाइब्रिड है, आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते, तो आप दो सिम लगाएं या फिर एक मेमोरी कार्ड। उसके अलावा टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है मेरे पास, जिसमें यहाँ पे लगभग आपको अट्ठारह जी बी के आसपास डेटा करके दी जाती है दो सौ छप्पन में, जो कि कुछ भी नहीं है। बारह जी बी रैम पे, उसके अलावा वर्चुअली भी आप बारह जी बी और बढ़ा सकते हैं, तो आप इसकी मैक्सिमम रैम समझ लें चौबीस जी बी तक चली जाएगी। ये काफ़ी ज़्यादा हाई दी गई है। एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिलेगा यहाँ पर फोर्टीन, क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम है और ज़्यादा कुछ डाल के नहीं दिया हुआ, तो काफ़ी बढ़िया सा हो जाता है यहाँ पे इसका सॉफ्टवेयर। इसी के साथ दोस्तों टू इयर्स के यहाँ पे ओ एस अपडेट मिलते हैं इस फ़ोन में और फोर इयर्स के सिक्योरिटी अपडेट मिल जाते हैं। तो यहाँ अपडेटिंग वगैरह में काफ़ी सही रहेगा। motorola स्पीड वगैरह भी इसमें आपको बढ़िया मिलने वाली है। इसके अंदर जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स है, जनरेशन थ्री पे यूज़ किया गया है। वैसे यहाँ पे जो प्राइस के हिसाब से प्रोसेसर थोड़ा स्लो मिलेगा, लेकिन यहाँ रैम बहुत हाई दे दी गई है, ट्वेल्व जी बी रैम दे दी गई है, तो यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस मिलने वाली है वो काफ़ी सही मिलने वाली है। आपको गेमिंग वगैरह के हिसाब से भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएगी। बैटरी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, लगभग आपका एक दिन का बैकअप दे देगी ये सब कुछ यूज़ करने के बाद। थर्टी थ्री वाट का fast charger मिलता है, तो fast charging में यहाँ पे सपोर्ट करता है, तो ये चीज़ आपको इसके अंदर बढ़िया मिल जाएगी। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों डुअल सिम आप इसके अंदर 5G यूज़ कर सकते हैं। एनएफसी वगैरह का सपोर्ट इसमें नहीं दिया गया, लेकिन आप पेन ड्राइव वगैरह ओटीजी केबल वो इसमें लगा सकते हैं, वो सपोर्ट दिया गया है। उसके अलावा कैमरे की बात करें, इसका जो मेन कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैप्चरिंग के साथ, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा एक सेकेंडरी, और फ्रंट कैमरा जो मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा थर्टी टू मेगापिक्सल का। पिक्चर क्वालिटी भी देख लेते हैं इसकी कैसी मिलेगी, तो ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे इसमें आपको। Slow motion, video mode, portrait mode, photo mode और मोड के अंदर और भी सारे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कलर करेक्शन वगैरह आप कर सकते हैं। यहाँ पे और भी बढ़िया ऑप्शन है। तो यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों सही सा पिक्चर क्वालिटी मिलेगा आपको, कैमरा वगैरह में आपको अच्छा फ़ोन मिलेगा ये, डिटेलिंग वगैरह भी बढ़िया है और जो ब्लरिंग वगैरह इफेक्ट होते हैं वो भी आपको सही मिल जाएंगे। प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे दोस्तों काफ़ी बढ़िया फ़ोन लगा, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे। बारह जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज, उन्नीस हज़ार रुपये इसका प्राइस है, लेकिन अभी बिग बिलियन डेज़ में डिस्काउंट चल रहा है तो अट्ठारह हज़ार रुपये का इसका प्राइस आ चुका है। तो अट्ठारह हज़ार में आपको तीन चीज़ें काफ़ी अच्छी मिलेंगी, एक तो इंटरनल स्टोरेज, दूसरा इसका रैम और तीसरा Curved Display. यहाँ पर डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस वगैरह वो भी काफ़ी बढ़िया है। पीछे वैगन लेदर दिया गया है, तो यहाँ पे जो डिज़ाइनिंग है वो भी काफ़ी अल्टीमेट हो जाती है। ये फ़ोन दोस्तों आपको कैसा लगा ये चीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही फ़ोन है। अब दोस्तों देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट फ़ोन, ये है iQOO का Z9s 5G। ये काफ़ी बढ़िया फ़ोन है दोस्तों। इसका जो वेट वगैरह आपको मैं बताऊँ वन एट्टी ग्राम्स का है। यहाँ पे थोड़ा moto G85 के कंपेयर में थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। I P sixty four rating के साथ ये आता है और पीछे का जो डिज़ाइन है वो पूरा ग्लॉसी के अंदर दिया हुआ है। इस पर स्क्रैचेज वगैरह आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो आप कवर लगा के यूज़ कीजिएगा अगर आप ये लेने वाले हैं। अब ऑन कर लेते हैं अपना फ़ोन और देख लेते हैं इंटरनल फीचर्स वगैरह। तो कुछ इस तरीके से यूज़र इंटरफेस मिलेगा, जैसा वीवो में होता है बिल्कुल सेम वैसा ही मिलेगा, कोई चेंजेस नहीं मिलेंगे। अगर आपने वीवो के फ़ोन यूज़ करे हैं तो आपको वैसे ही iQOO का एक्सपीरियंस भी देखने को मिलने वाला है। इसमें मल्टीटास्किंग काफ़ी बढ़िया तरीके से इन्हेंस कर दी गई। आप ऐप ड्रॉअर के अंदर एक और ऐप ड्रॉअर यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे कस्टमाइजेशन काफ़ी अच्छी दी गई है मल्टीटास्किंग के लिए, तो ये चीज़ आपको बढ़िया मिलने वाली है इस फ़ोन में। बात करें डिस्प्ले डिज़ाइनिंग वगैरह की, तो यहाँ पर ड्रॉप पंच होल वाला डिज़ाइन मिलेगा और इसी के साथ जो बेजल्स वगैरह काफ़ी छोटे हैं, नीचे की चिन भी काफ़ी छोटी और Curved Display दी गई है। अब देख लेते हैं वीडियो एक्सपीरियंस कैसा मिलता है इस फ़ोन में। इस फ़ोन में भी आपको Curved Display मिलेगी, एमोलेड स्क्रीन, 6.8 इंचेस के आसपास डिस्प्ले साइज़ है, तो डिस्प्ले साइज़ आपको थोड़ा बड़ा मिलेगा moto के कंपेयर में। फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, three double eight P P I मिल जाएंगे और इसी के साथ इसकी जो पीक ब्राइटनेस है वो अट्ठारह सौ निट्स है। ये Moto G85 से थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि उसमें सोलह सौ निट्स दी हुई थी, इसमें अट्ठारह सौ निट्स मिल जाती है। उसके अलावा दोस्तों H D R ten plus का सपोर्ट मिल जाता है, ये चीज़ भी अच्छी मिल जाएगी। और कलर्स वगैरह जो है वो काफ़ी सही आ रहे हैं इस फ़ोन में। इसके अंदर बिल्कुल भी आपको यहाँ पे शेडो वगैरह का इशू देखने को नहीं मिलेगा अगर आप इसको सनलाइट वगैरह में यूज़ करें या ज़्यादा ब्राइटनेस में, तो आउटडोर के हिसाब से भी काफ़ी सही है। सेटिंग में चल के चेक कर लेते हैं इसके अंदर रिफ्रेश रेट हमें कितना मिलता है। तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको बढ़िया सा रिफ्रेश रेट मिल जाएगा वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का।
उसके अलावा आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, इसके अंदर ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप स्टैंडर्ड भी यूज़ कर सकते हैं और हाई रेट भी यूज़ कर सकते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का। तो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी सही है इसकी, यहाँ पे कलर्स वगैरह भी अच्छे हैं और Curved Display तो काफ़ी बढ़िया लग रही है। उसके बाद दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिल जाएगा इस फ़ोन में, जिसकी एक्यूरेसी तो आपको बढ़िया ही मिलने वाली है। यहाँ सैमसंग के फ़ोनों को छोड़ के सारे फ़ोनों के अंदर आपको इन डिस्प्ले जो फिंगरप्रिंट है उसकी एक्यूरेसी अच्छी मिल जाएगी। सैमसंग में थोड़ा सा डिले वगैरह देखने को मिलता है, लेकिन ओवरऑल हर कंपनी यहाँ पे काफ़ी फास्टली ऑपरेट करवाती है अपना फिंगरप्रिंट। तो यहाँ पे आपको बढ़िया सा फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, स्पीड वगैरह भी अच्छी है। तो मुझे इसकी डिस्प्ले Moto G85 के कंपेयर में थोड़ी सी बेहतर लगी। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ स्पीकर मिलेंगे, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और सिम लगाने का स्पेस मिल जाएगा। इसमें भी थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं दिया गया। ऊपर की तरफ मिलेगा आपको नॉइस कैंसलेशन माइक और कुछ भी नहीं मिलता। राइट साइड पे मिलेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको on off button, volume control keys और फिंगरप्रिंट तो डिस्प्ले में दे दिया वो नहीं है। लेफ्ट साइड पे मिलेगा प्लेन सा सरफेस। उसके अलावा दोस्तों इस फोन के अंदर मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं दिया गया, एक्सपेंडेबल मेमोरी नहीं है, सिर्फ डुअल सिम ही यूज़ कर सकते हैं आप। वन ट्वेंटी एट जी बी वाला वेरिएंट है जिसमें से लगभग तेईस जी बी के आसपास यहाँ पर डिटेक्शन वगैरह करके दी गई है। तो यूज़ करने के लिए ठीक ठाक एवरेज सी आपको स्टोरेज मिल जाती है। रैम इसमें एट जी बी है, वर्चुअली एट जी बी और अपग्रेड हो जाएगी, तो यहाँ पर सोलह जी बी रैम के परफॉर्मेंस मिल जाएगी। एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिलेगा 14। इसके साथ दोस्तों इसके अंदर आपको ओएस अपडेट और सिक्योरिटी अपडेट भी मिल जाएंगे। फ़ोन में आपको टू इयर्स के ओएस अपडेट और थ्री इयर्स के सिक्योरिटी अपडेट मिल जाएंगे। तो अपडेट वगैरह में ठीक ठाक आपको अब मिलता है ये फ़ोन। इसके अलावा दोस्तों परफॉर्मेंस वगैरह की बात करें तो टच वगैरह का रिस्पॉन्स काफ़ी सही है, काफ़ी फास्टली एप्लीकेशन ओपन हो रही है, डिले वगैरह इतना नहीं है इस फोन। यहाँ बात करें इसके प्रोसेसर की तो मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी थ्री हंड्रेड इसके अंदर प्रोसेसर यूज़ किया गया है। Moto G85 के कंपेयर में आप समझ लें काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, स्पीड वगैरह इसकी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। उसके कंपेयर में तो आप समझ लें डबल यहाँ पे परफॉर्मेंस का फ़र्क मिल जाएगा। इसके साथ दोस्तों मल्टीटास्किंग वगैरह काफ़ी स्मूथ तरीके से की जा सकती है इसमें। और यहाँ पे आपकी बात करें बैटरी वगैरह की तो वो भी थोड़ी सी आपको बेहतर मिल जाएगी इस फ़ोन में। फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी है जिसमें यहाँ पे फोर्टी फोर वाट की fast charging मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको बैटरी की बैकअप और यहाँ पे fast charging दोनों चीज़ें इस फ़ोन में आपको देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों बात करें कनेक्टिविटी की तो डुअल सिम इसके अंदर आप 5G यूज़ कर सकते हैं, एक्सपेंडेबल मेमोरी नहीं दी हुई तो यहाँ पे हाइब्रिड वगैरह की भी टेंशन इतनी ज़्यादा नहीं है। एन एफ सी का सपोर्ट नहीं मिलता, लेकिन ओ टी जी वगैरह आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। कैमरा वगैरह की बात करें दोस्तों बैक पर डुअल कैमरे का सपोर्ट मिल जाएगा। इसका जो मेन कैमरा फिफ्टी मेगा पिक्सल का मिल जाएगा, सेकंड कैमरा टू मेगा पिक्सल का डेप्थ कैमरा, एक फ्लैश लाइट और एक ऑरा लाइट मिल जाएगी जो कि बिल्कुल यूनिक फॉर्मेट है। उसके अलावा फ्रंट पर हमें सिक्सटीन मेगा पिक्सल का कैमरा मिल जाएगा। तो ओपन कर लेते हैं कैमरा और देख लेते हैं सारे फीचर्स वगैरह। कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, night mode, portrait mode, photo mode, video mode और मोड के अंदर तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, लाइव फोटोज़ वगैरह का ऑप्शन है। कुछ इस तरीके से पिक्चर क्वालिटी है। पिक्चर क्वालिटी दोस्तों काफ़ी बढ़िया है इसकी। वैसे मुझे Moto G85 के कंपेयर में थोड़ी सी इसके अंदर आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिल जाएगी। कैमरा वगैरह ज़्यादा बेहतर लगा मुझे इसका Moto G85 से। अदरवाइज़ यहाँ पे कलर वगैरह दोनों फ़ोनों में अच्छे आएंगे। अगर आप कैमरे के हिसाब से लेना चाहते हैं तो दोनों में से कोई भी ले, उन्नीस बीस का ही फ़र्क है। लेकिन यहाँ पर डिस्प्ले ब्राइटनेस के अंदर ये moto G85 से ज़्यादा बेहतर है। उसके अलावा प्रोसेसर भी इसका moto G85 से ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर बैटरी का बैकअप भी बढ़िया फिफ्टी फाइव हंड्रेड और चार्जिंग स्पीड भी अच्छी मिलेगी। ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर motorola G85 से ज़्यादा अच्छा iqoo का Z9s रहेगा, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स अच्छे हैं। बैक पर और लाइट वगैरह भी मिल जाएगी। इसका जो प्राइस है बीस हज़ार रुपये, लेकिन इस पर अभी दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट चल रहा है। तो आफ्टर डिस्काउंट इसका प्राइस हो जाता है अट्ठारह हज़ार रुपये। तो अट्ठारह हज़ार रुपये के हिसाब से बढ़िया फ़ोन है। बस यहाँ पे तो स्टोरेज और रैम थोड़ा motorola G85 में ज़्यादा मिलेगा, अदरवाइज़ इस फ़ोन के अंदर आपको हर एक चीज़ उसके कंपेयर में ज़्यादा ही बेहतर मिलने वाली है। आपको दोस्तों ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट फ़ोन। यह है motorola का Edge 50 Fusion, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त और हिट फ़ोनों में से एक है। इसका दोस्तों बैक कवर काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे बैक पैनल वेगन लेदर के अंदर दिया गया है। ये हॉट पिंक कलर है, काफ़ी अट्रैक्टिव सा। उसके अलावा इसमें काफ़ी अट्रैक्टिव कलर और भी आते हैं। I P S sixty eight rating के साथ ही आता है। आप समझ लें डेढ़ मीटर पानी के अंदर भी आप इसे डुबो देंगे और थर्टी मिनट्स तक तो इस फ़ोन को कुछ भी नहीं होने वाला। और यहाँ पे इसका जो वेट वगैरह की बात करूँ तो वन सेवेंटी फाइव ग्राम्स का इसका वेट है। सेवन पॉइंट एट एम एम की साइड थिकनेस है और थिकनेस भी काफ़ी स्लिम सा फ़ोन मिलेगा आपको ये। और यहाँ पे इन हैंड फील काफ़ी ज़बरदस्त है इस फ़ोन की। इसका ये कलर कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऑन कर लेते हैं अपना फ़ोन और देख लेते हैं इंटरनल फीचर्स वगैरह। तो यहाँ पे आपको Moto G85 में जैसे यूज़र इंटरफेस मिलता था वैसे ही same Moto Edge fifty Fusion में मिलेगा। बिल्कुल क्लीन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, कोई फालतू के एप्लीकेशंस वगैरह नहीं है, काफ़ी बढ़िया सा यहाँ पे दिया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पे डिस्प्ले डिजाइनिंग में आपको थोड़ा बेहतर मिलेगा। ड्रॉप पंच होल और बेजल्स और नीचे की चिन्ह वगैरह थोड़ी सी छोटी मिलेगी आपको Moto G85 के कंपेयर में। डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलेगा वो P OLED display, curve display, इसी के साथ six point six seven inches का डिस्प्ले साइज़ मिलेगा। जैसे Moto G85 में था उतना ही बड़ा ये फ़ोन है, लेकिन यहाँ पे iQOO का Z9 थोड़ा सा बड़ा था। फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, three ninety five P P I मिल जाएंगे, फ्रंट पर गोरिल्ला ग्लास वर्जन फाइव की प्रोटेक्शन मिल जाएगी और सोलह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी, H D R ten plus का सपोर्ट मिल जाएगा। तो ओवरऑल दोस्तों इस फ़ोन की भी आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। तीनों फ़ोन हमारे Curved Display के साथ आते हैं, लेकिन यहाँ पे जो मुझे थोड़ा सा जो बेहतर लगा वो iQOO का यहाँ पे डिस्प्ले ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छा लगा motorola Edge 50 के कंपेयर में और G85 के कंपेयर में। सेटिंग में चल कर रिफ्रेश रेट वगैरह भी चेक कर लेते हैं दोस्तों इस फ़ोन। तो उसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट भी काफ़ी सही मिल जाएगा। आपको इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का भी ऑप्शन मिल जाएगा और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का और सिक्सटी हर्ट्ज़ का भी। तो इसके अंदर आपको टॉप रिफ्रेश रेट मिलने वाला वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का, जो कि Moto G85 में नहीं मिलता और iQOO का Z9s में भी नहीं मिलता। तो यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर रिफ्रेश रेट सबसे बेहतर मिलने वाला आपको फिफ्टी Fusion में। उसके साथ दोस्तों इसमें भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा, आपको काफ़ी फास्टली ऑपरेट कर देगा ये, मतलब आप टच करें इंस्टेंट अनलॉक कर देगा। तो स्पीड वगैरह तो काफ़ी बढ़िया है, इस चीज़ में आपको अच्छा मिलेगा। लेकिन ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे जो सबसे अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी मिली वो iQOO Z9s के अंदर लगी, यहाँ पे Moto Edge 50 के कंपेयर में, G85 के कंपेयर में। क्योंकि उसके अंदर आपको थोड़ा सा डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस वगैरह वो बेहतर मिल जाएगी। लेकिन ओवरऑल अगर आपको रिफ्रेश रेट वगैरह ज़्यादा बेहतर चाहिए तो Moto Edge 50 Fusion के अंदर सबसे बेहतर यहाँ पे रिफ्रेश रेट मिलने वाला वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का। उसके अलावा दोस्तों फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ स्पीकर मिलेंगे, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और सिम लगाने का स्पेस मिल जाएगा। ऊपर की साइड मिलेगा दोस्तों डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग और यहाँ पे नॉइस कैंसलेशन माइक। इस फोन में भी आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं मिलेगा, ये चीज़ तीनों फ़ोनों में कॉमन है। राइट साइड पे मिलेगा on off button, volume control keys और इसके साथ फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता।
और लेफ्ट साइड पे दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा प्लेन से सरफेस। इन तीनों फ़ोनों की जो फिजिकली लुक है वो बिल्कुल एक जैसी है और यहाँ पे आपको बटन्स और डिज़ाइनिंग वगैरह भी एक जैसी ही मिलेगी। इस फ़ोन में भी आप दो सिम के साथ कोई मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते क्योंकि इस फ़ोन में मेमोरी कार्ड का सपोर्ट दिया ही नहीं। तो इस फ़ोन में भी आपको एक्सटर्नल मेमोरी का सपोर्ट नहीं मिलता। One twenty eight G B storage है जिसमें से यहाँ पर सत्रह जी बी के आसपास डिटेक्ट होकर मिलती है। और बात करें रैम की तो दोस्तों एट जी बी का इसके अंदर रैम मिल जाएगा और एट जी बी वर्चुअली आप और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर सोलह जी बी रैम की आपको टोटल परफॉर्मेंस मिल जाएगी। एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिलेगा इस फ़ोन के अंदर फोर्टीन। तो इस चीज़ में तो आपको motorola काफ़ी बढ़िया मिल जाता है कि यहाँ पे क्लीन ओएस मिलता है और यहाँ पे ओएस भी आपको बिल्कुल लेटेस्ट मिल रहा है फोर्टीन। उसके अलावा दोस्तों अपडेट वगैरह भी ये आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। थ्री ईयर्स के ओएस अपडेट मिल जाएंगे और फोर ईयर्स के सिक्योरिटी अपडेट्स। तो यहाँ पे iQOO Z9s में और Moto G85 के कंपेयर में अपडेट्स भी इस फ़ोन के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलने वाला है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर आपको Qualcomm Snapdragon seven S generation two का प्रोसेसर मिल जाएगा। वैसे तो तीनों फ़ोनों में आपको प्राइस के हिसाब से प्रोसेसर अच्छे दिए गए, लेकिन इनमें जो सबसे अच्छा प्रोसेसर दिया गया है वो iQOO Z9s में दिया गया है, क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा आपको fast processor मिल जाएगा Moto G85 के कंपेयर में और moto 50 Fusion के कंपेयर में। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी बेहतर मिल जाएंगी iQOO में कि आप गेमिंग वगैरह के हिसाब से देखना चाहते हैं तो उसके अंदर प्रोसेसर बेहतर है। लेकिन इस फ़ोन में भी आपको कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली। प्रोसेसर इसमें भी प्राइस के हिसाब से अच्छा दिया गया है, gaming processor दिया गया है, आप इसके अंदर हैवी गेम वगैरह भी प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें इसकी बैटरी की तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है इस फ़ोन में और वहीं पे सिक्सटी एट वाट का fast charger दे दिया गया है। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस तो आपको काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है, चार्जिंग की स्पीड वगैरह काफ़ी फास्ट है, बैटरी का बैकअप वगैरह भी बढ़िया मिलेगा। डुअल सिम 5G connectivity के साथ आते हैं। इस फ़ोन के अंदर आपको एनएफसी का सपोर्ट भी मिल जाएगा और ओटीजी वगैरह तो ये कनेक्ट करता ही है, तो कनेक्टिविटी के हिसाब से भी बेहतर है ये फ़ोन। बात करें इसके कैमरे की, फिफ्टी मेगापिक्सल का इसका मेन कैमरा मिल जाएगा, थर्टी मेगापिक्सल का secondary camera ultra wide capturing के साथ और फ्रंट कैमरा काफ़ी ज़्यादा है इसमें। इसमें आपको फ्रंट कैमरा जो मिलेगा थर्टी टू मेगापिक्सल का मिलेगा। तो मेगापिक्सल तो इस फ़ोन के काफ़ी ज़्यादा हाई है। देखे जाते हैं कैमरे की क्वालिटी वगैरह परफॉर्मेंस वगैरह कैसी है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको कैमरे में ऑप्शन मिल जाएंगे। इसके अंदर slow motion, portrait mode, photo mode, video mode और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है जो इस फ़ोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो वो आपको बढ़िया मिलने वाली है। यहाँ पे डिटेलिंग वगैरह भी अच्छी है, कलर्स वगैरह भी बढ़िया हैं और जो ब्लर वगैरह का इफेक्ट आता है वो भी आपको अच्छे देखने को मिल जाएंगे। तीनों में से आप कोई भी फ़ोन लें, तीनों फ़ोनों के अंदर आपको कैमरे तो बहुत ही ज़बरदस्त मिलने वाले हैं। iQOO का थोड़ा सा बेहतर मिलेगा आपको motorola के कंपेयर में, क्योंकि इनके कैमरे वगैरह थोड़ा ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं, कंपनी बहुत ज़्यादा फोकस करती है इनके पिक्चर क्वालिटी वगैरह में। लेकिन ओवरऑल दोस्तों तीनों फ़ोनों में आपको कैमरे अच्छे मिलने वाले हैं। इस फ़ोन का जो प्राइस है दोस्तों इक्कीस हज़ार रुपये एट जी बी रैम और one twenty eight G B वाले वेरिएंट का। लेकिन अभी जो फ्लिपकार्ट पे डिस्काउंट चल रहा है उससे इसका प्राइस बीस हज़ार रुपये हो गया। तो बीस हज़ार रुपये के अंदर motorola ये प्राइस आपको दे रहा है। वैसे ये तेईस हज़ार रुपये का फ़ोन था सेल में आने से पहले, लेकिन अब सेल के अंदर ये काफ़ी सस्ता फ़ोन हो चुका है। उसके अलावा दोस्तों दो तीन चीज़ें जो इस फ़ोन के अंदर मुझे काफ़ी बढ़िया लगी, जैसे इसका ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका डिज़ाइनिंग वगैरह। बात करें इन तीनों फ़ोनों में सबसे बेस्ट फ़ोन कौन सा है, तो अगर आपको यहाँ पर रैम ज़्यादा चाहिए और आपको स्टोरेज वगैरह अच्छी चाहिए, जैसे two fifty six G B storage मिल जाती है Moto G85 के अंदर और प्राइस भी काफ़ी कम है अट्ठारह हज़ार रुपये, तो आप Moto G85 लें रैम और स्टोरेज के लिए। आपको डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी चाहिए और प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो आप iQOO का Z9s लें, क्योंकि इसके अंदर आपको ये दो चीज़ें बढ़िया मिल जाएंगी। और आपको यहाँ पर motorola का Edge 50 Fusion अगर आपको fast charging चाहिए सिक्सटी एट वाट की है ये अच्छी चाहिए और यहाँ पे आपको 144 का रिफ्रेश रेट मिलता है, ये चाहिए तो आप Moto Edge 50 Fusion ले सकते हैं। प्राइस के हिसाब से दोस्तों Moto Edge 50 Fusion और iQOO का Z9 बिल्कुल सेम प्राइस पर आते हैं, अट्ठारह हज़ार रुपये आफ्टर डिस्काउंट। बस moto का Edge 50 Fusion में दो हज़ार रुपये का फ़र्क है। आपको दोस्तों इन तीनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा ये चीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप कौन सा फ़ोन लेने वाले हैं। उसके अलावा वीडियो अच्छी लगे हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर आप नए अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक आती रहे। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग कंपेरिजन के साथ।